दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ के बारे में डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री जो थी उसको कवर कर लिया है। दोस्तों, UPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग बात करें तो इसके बाद जो टॉपिक आता है वहाँ पे Aluminium Industries का आता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Aluminium Industries के बारे में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो देख लेते हैं दोस्तों, Aluminium Industries में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे Aluminium Industries किस टाइप की इंडस्ट्रीज़ है, यानी इसकी फीचर्स देखेंगे। फिर देखेंगे यहाँ पे Location factors देखेंगे, कौन-कौन सी Location factors रिस्पॉन्सिबल होते हैं Aluminium Industries को अट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। फिर देखेंगे प्रोसेस क्या होती है जिससे एल्युमिनियम हमें प्राप्त करते हैं, यानी कि बॉक्साइट हमारा यहाँ पे रॉ मटेरियल है। बॉक्साइट से हम एल्युमिनियम कैसे, किस प्रोसेस के थ्रू हम प्राप्त करते हैं, उसका एक प्रोसेस देखेंगे। फिर एल्युमिनियम की प्रॉपर्टीज देखेंगे, एल्युमिनियम का कहाँ कहाँ पे यूजेस होता है, मेजर एल्युमिनियम जो इंडस्ट्रीज है इंडिया में कौन-कौन सी है उसको भी देखेंगे। फिर देखेंगे कंट्रीज वाइज जो प्रोडक्शन है, मेजर एल्युमिनियम प्रोड्यूसर जो कंट्रीज हैं उसको भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में काफ़ी कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Aluminium Industries के बारे में। चलिए आज का वीडियो हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों Aluminium Industries की कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो देखो, एल्युमिनियम जो इंडस्ट्रीज है ये भी हमारा मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज है। जैसा हमारा आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज था उसी टाइप की Aluminium Industries भी हमारा मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज है। मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज का मतलब यहाँ पे रॉ मटेरियल जो यूज होता है वो हमारे बॉक्साइड होता है। बॉक्साइड हम रॉ मटेरियल यूज करते हैं और फिनिश्ड गुड हम क्या बनाते हैं, एल्युमिनियम बनाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज हो गई, ये हमारे फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक हो गई। दूसरा दोस्तों यहाँ पे हैवी इंडस्ट्रीज है, क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे लार्ज कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है, टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत पड़ती है, तो हैवी इंडस्ट्रीज है। जैसा कि हमारे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज है उसी टाइप के हमारी हैवी इंडस्ट्रीज है। और इंडिया में बात करें तो इंडिया में सेकेंड लार्जेस्ट जो मेटलर्जिकल हमारी इंडस्ट्रीज है वो हमारी Aluminium Industries है। फर्स्ट लार्जेस्ट जो मेटलर्जिकल इंडस्ट्री जो हमारी आयरन एंड स्टील है, उसके बाद नंबर आता है Aluminium Industries का। दोस्तों इसके बाद यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे Aluminium Industries हमारी ओनरशिप के हिसाब से देखें तो ओनरशिप यहाँ पे प्राइवेट प्लेयर भी हैं और यहाँ पे पब्लिक प्लेयर भी हैं। तो दोनों ही प्राइवेट प्लेयर पब्लिक प्लेयर दोनों के द्वारा Aluminium Industry यहाँ पे ओन किया जाता है इंडिया में। और हमारा लार्ज स्केल हमारा इंडस्ट्रीज है, यानी कि लार्ज स्केल में प्रोडक्शन होती है Aluminium Industries. तो हमारे दोस्तों कुछ यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक हो गई Aluminium Industries के बारे में।
दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे मेजर जो और कैरेक्टरिस्टिक है Aluminium Industries हमारा वेट लूजिंग इंडस्ट्रीज है। वेट लूजिंग इंडस्ट्री का मतलब है कि रॉ मटेरियल जो यूज करते हैं वो हमारे चार से छः टन रॉ मटेरियल यूज करते हैं, तब हमारा एक टन का जो एल्युमिनियम प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि जितनी रॉ मटेरियल यूज करते हैं उतना हमारा फिनिश्ड गुड यहाँ पे बनता नहीं है, काफ़ी कुछ वेट लूजिंग होता है, तो वेट लूजिंग इंडस्ट्रीज है। तो कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या देख लिए हम लोग, एक बार रिवीजन कर लेते हैं। Aluminium Industries india में सेकेंड लार्जेस्ट मेटलर्जिकल इंडस्ट्रीज है, ये हमारी हैवी इंडस्ट्रीज में आती है। और फिर हमारे मिनरल वेस्ट इंडस्ट्रीज है और वेट लूजिंग इंडस्ट्रीज है। ठीक है, तो हमारी Aluminium Industries की कुछ कैरेक्टरिस्टिक हो गई। अब देख लेते हैं कौन कौन से लोकेशन फैक्टर यहाँ पे जो एट्रीब्यूट यानी कौन कौन से लोकेशन फैक्टर यहाँ पे कंसीडर होती है Aluminium Industries को इंस्टॉल करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि हम लोग देखे थे कि Aluminium Industry हमारे वेट लूजिंग इंडस्ट्रीज है, तो इसका मतलब है हमारे भी जहाँ पे रॉ मटेरियल होगा वहाँ पे इंडस्ट्रीज को इंस्टॉल किया जाएगा। ठीक है, तो near nearest to raw material वहाँ पे हम Aluminium Industry को इंस्टॉल करेंगे और एश्योर्ड रॉ मटेरियल हमें बॉक्साइट मिलनी चाहिए, ऐसी जगह को हम तलाश करेंगे। तो पहला हमारा क्या है, एश्योर्ड रॉ मटेरियल होनी चाहिए और नियरेस्ट टू रॉ मटेरियल की जगह पर हम Aluminium Industry को इंस्टॉल करेंगे। फिर दूसरी यहाँ पे मेजर जो इनपुट होती है दोस्तों हमारी होता है चीप सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का यूज होता है एल्युमिनियम बनाने में। ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी का बहुत ज़्यादा यूज होगा, हमारा इनपुट है, तो यदि मान लो कॉस्टली हमारे इलेक्ट्रिसिटी यदि मिलती है तो हमारे एल्युमिनियम बनाने की जो प्रोसेस है हमारे कॉस्टली हो जाएगा। इसलिए जहाँ पे चीप सप्लाई होगी, जहाँ पे सस्ते दाम से इलेक्ट्रिसिटी मिलेंगे, वहाँ पे हम Aluminium Industry को इंस्टॉल करते हैं। तो हमारे दो मेजर फैक्टर हैं यहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी और रॉ मटेरियल। तो जहाँ पे सस्ते इलेक्ट्रिसिटी होंगी वहाँ पे Aluminium Industry को अट्रैक्ट होंगे। फिर हमारे जहाँ पे एश्योर्ड रॉ मटेरियल होंगे, जहाँ पे नियरेस्ट टू रॉ मटेरियल जहाँ पे लोकेशन होगी वहाँ पे हमारी Aluminium Industries लगेंगे। इसके अलावा अदर जो फैक्टर हैं वो तो है ही, जहाँ पे लेबर हो और वाटर की अवेलेबिलिटी हो, ये अदर फैक्टर है, मार्केट एक्सेसिबिलिटी अदर फैक्टर है। लेकिन मेजर दो हमारी प्राइमरी ये चीज़ें होती हैं, इलेक्ट्रिसिटी और यहाँ पे रॉ मटेरियल। दोस्तों इसी को ध्यान रखते हुए इंडिया में आप देखेंगे तो जो फेवरेट लोकेशन है, यानी कि जहाँ पे चीप इलेक्ट्रिसिटी मिलती है और जहाँ पे बॉक्साइट की रिजर्व है, एश्योर्ड रॉ मटेरियल मिलते हैं, वो हमारी उड़ीसा हो गया। उड़ीसा हमारा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बॉक्साइट का, तो उड़ीसा हम उड़ीसा में एल्युमिनियम की इंडस्ट्रीज मिलती हैं।
वेस्ट बंगाल में मिलती हैं, केरला में मिलती हैं। केरला में क्योंकि चीप सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है और बॉक्साइट के रिजर्व भी आ, बगल में ही मिलते हैं, ठीक है, तो केरला हमारी होगी। उत्तर प्रदेश में आप देखोगे तो उत्तर प्रदेश में आपको सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में, उत्तर प्रदेश की सोनभद्र जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे एक रिहंद डैम है, ठीक है। तो रिहंद डैम हमारे क्या है, रिहंद डैम से इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही सस्ते में जनरेट हो जाती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो चीप सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पे अवेलेबल है, इसलिए उत्तर प्रदेश में सोनभद्र जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे आदित्य बिरला द्वारा हिंडाल्को वहाँ पे प्लांट लगाया गया है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ से जो बॉक्साइट, जो सोनभद्र में जो बॉक्साइट जाते हैं वो हमारी वेस्ट बंगाल सॉरी उड़ीसा या झारखंड रीजन से जाते हैं, लेकिन वहाँ पे चीप सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, इसलिए सोनभद्र में जो है एल्युमिनियम की इंडस्ट्रीज लगी हुई है। फिर हमारे छत्तीसगढ़ भी है, छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट भी पाए जाते हैं और वहाँ पे चीप इलेक्ट्रिसिटी भी अवेलेबल है। महाराष्ट्र हो गया, तमिलनाडु, इन जगहों पे हमारी एल्युमिनियम की इंडस्ट्रीज को इंस्टॉल किया गया है, ठीक है। अब हम लोग अगला देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सी प्रोसेस, यानी कि इस प्रोसेस के थ्रू हम बॉक्साइट से एल्युमिनियम को प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जैसा कि वेट लूजिंग इंडस्ट्रीज है तो हमारी बॉक्साइट जो चाहिए, बॉक्साइट एक टन एल्युमिनियम बनाने के लिए बॉक्साइट हमें कितना चाहिए, छः टू सिक्स टन, जैसा कि क्वालिटी पे डिफर करता है। अच्छी क्वालिटी की होंगी तो चार टन बॉक्साइट से भी एक टन एल्युमिनियम बनाया जा सकता है, लेकिन थोड़ा सा इन्फीरियर क्वालिटी होंगी तो छः टन की ज़रूरत पड़ेगी। तो बॉक्साइट जो रॉ मटेरियल है सिक्स फोर टू सिक्स टन की ज़रूरत पड़ेगी। फिर उसको क्रश करेंगे, माइलिंग करेंगे, क्रश करके माइलिंग करके फिर जो चैम्बर में एक डालेंगे, ठीक है, चैम्बर में फिर यहाँ पे कास्टिक कास्टिंग सोडा डालेंगे। देखो कास्टिंग सोडा का यहाँ पे गलत लिख गया है एन ए ओ एच, ठीक है। कास्टिंग सोडा डालेंगे तो कास्टिंग सोडा क्या करेगा, इन जो क्रशिंग और मेलिंग जो बॉक्साइड है उसको पिघला के यहाँ पे गला देगा, और गलाने के बाद जो हैवी होंगे, ठीक है, बॉक्साइड होंगे वो नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे जो आ, जो बेकार की चीज़ें हैं वो हमारे इसे निकल जाएंगे, फिल्टर कर लेंगे, ठीक है, बेकार की चीज़ों को बाहर निकाल लेंगे। जो एल्युमिनियम है अच्छी क्वालिटी, यानी कि थोड़ा हैवी जो मटेरियल है एल्युमिनियम, उसको बोलेंगे एल्युमिना। तो बॉक्साइट से फोर से सिक्स टन जो बॉक्साइट होंगे उससे दो टन एल्युमिना बनेगा। एल्युमिना बनाने के लिए यहाँ पे N O H casting soda से गलाएंगे, फिर हमें एल्युमिना प्राप्त होगा। अब एल्युमिना को यहाँ पे स्मेल्टर होती है, स्मेल्टर भी एक चैम्बर टाइप होती है, तो स्मेल्टर में एल्युमिना को डालेंगे और यहाँ पे हाई इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे। हाई इलेक्ट्रिसिटी मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जो वोल्ट होंगे आई थिंक 1800 वोल्ट से भी ज़्यादा, यानी कि यहाँ पे अठारह हज़ार या अठारह सौ वोल्ट के आसपास यहाँ पे हाई इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे। इसलिए यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़रूरी होती है, चीप सप्लाई पर इलेक्ट्रिसिटी ज़रूरी होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है स्मेल्टर में। फिर स्मेल्टर में एल्युमिना को यहाँ पे स्मेल्ट किया जाता है, फिर यहाँ पे एल्युमिनियम निकलता है, वन टन एल्युमिनियम। तो देखो Bauxite four to six ton bauxite को क्रश किए, क्रश करने के बाद कास्टिंग सोडा से गलाए और उसको फिल्टर करने से हम एल्युमिनियम प्राप्त किए। एल्युमिना को हाई इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करके यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट बनाए और उससे स्मेल्टिंग करके हम एल्युमिनियम प्राप्त किए। तो ये हमारा प्रोसेस है बॉक्साइट से एल्युमिनियम बनाने का। तो दोस्तों इस प्रोसेस में आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि हमारी रॉ मटेरियल जो इनपुट कॉस्ट है, इनपुट कॉस्ट क्या है यहाँ पे बॉक्साइट। बॉक्साइट जहाँ पे अवेलेबल होंगी या जहाँ पे चिपली मिल जाएंगे, एश्योर्ड मिलेंगे, वहाँ पे लोकेशन हमारा होगा Aluminium Industry का। दूसरा यहाँ पे हाई इलेक्ट्रिसिटी, जो बहुत ज़्यादा हाई इलेक्ट्रिसिटी चाहिए वो भी हमारे चिप्स यानी बहुत सस्ते दाम में मिलना चाहिए। कास्टिक सोडा तो हम कहीं से भी ला सकते हैं, तो कास्टिक सोडा यहाँ पे फैक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ये तो हम कहीं से भी ला के कहीं भी ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे दो इनपुट कॉस्ट है और इसीलिए जहाँ पे दोनों ही मिलती हैं वहाँ पे हम Aluminium Industry को इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों एल्युमिनियम की प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो हमारी लाइट वेट है, यानी कि जैसा कि स्टील और आयरन हमारा हैवी वेट होता है वैसा नहीं है, यहाँ पे लाइट वेट है और कोरोजन रेसिस्टेंट है, कोरोजन नहीं लगता है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, मैलिएबल है और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है यदि अदर मेटल से मिक्स किया जाए। तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज इसकी होती है और इसी प्रॉपर्टीज़ को आ, इसी प्रॉपर्टीज़ के चलते इनका बहुत ज़्यादा यूजेज होता है एल्युमिनियम का। एल्युमिनियम का एयरक्राफ्ट में यूज होता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट होती है। अब देखो स्टील का एयरक्राफ्ट बनाने में यूज करोगे तो बहुत ही हैवी वेट हो जाएंगे और बहुत ही हैवी वेट हो जाएंगे तो एयरक्राफ्ट को उड़ाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा और बहुत ज़्यादा एनर्जी का कंजप्शन होगा। इसीलिए एल्युमिनियम का यूज़ किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए। इसके अलावा हम देखोगे जो मल्टी स्टोरेज जो बिल्डिंग होती है वहाँ भी एल्युमिनियम का यूज किया जाता है, ना कि आयरन का, क्योंकि आयरन का यदि वहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज करेंगे तो हमारे हैवी हो जाएंगे और हमारे मल्टी स्टोरेज जो बिल्डिंग है वो हमारी ज़्यादा खतरे में पड़ जाती है, इसलिए वहाँ पे एल्युमिनियम का यूज होता है। फिर देखो बर्तन बनाने में यूज करते हैं, वायर बनाने में यूज करते हैं और ये स्टील और कॉपर, जिंक और लेड का हमारा सब्सटीट्यूट होता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा एल्युमिनियम का यूसेज है हमारी, क्योंकि इसकी अच्छी प्रॉपर्टी होती है, मेलेबल प्रॉपर्टी होती है, डक्टाइल होती है, लाइट वेट होती है, कोरोजन रेसिस्टेंट होती है और इसीलिए हमें इनकी बहुत ज़्यादा यूजेज होती है। दोस्तों अब बात करें मेजर Aluminium Industry की, तो जैसा कि दोस्तों हम लोग स्टार्टिंग में डिस्कस किए थे कि ओनरशिप के हिसाब से जो एल्युमिनियम की इंडस्ट्रीज होती है दो टाइप की होती है ओनरशिप के हिसाब से इंडिया में। प्राइवेट Aluminium Industry भी मिलती हैं और पब्लिक Aluminium Industry मिलती हैं। वैसे तो बहुत सारे हैं यहाँ पे Aluminium Industry, लेकिन दो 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 यहाँ पे हम लोग एक एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं। हिंडाल्को यहाँ पे देखो रेणुकूट में, जो उत्तर प्रदेश की रेणुकूट जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे हिंडाल्को एल्युमिनियम प्लांट है जो आदित्य बिरला द्वारा ओन किया गया है और वहाँ पे इंस्टॉल इसलिए किया गया क्योंकि चीप सप्लाई आप वहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी थी रिहंद डैम से हमारी इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही सस्ते में मिलती थी। और दूसरा दोस्तों यहाँ पे मालको, मालको सलेम में है, ये वेदांता द्वारा ओन किया गया है। दो हमारे यहाँ पे प्राइवेट मेजर जो प्राइवेट Aluminium Industry हैं। फिर पब्लिक Aluminium Industry की बात करें, पब्लिक जो गवर्नमेंट द्वारा ओन की गई है वो हमारे बालको है, ठीक है। तो Balco Bharat aluminium company limited Korba Chhattisgarh में है, गवर्नमेंट द्वारा ओन की गई है। फिर हमारा नालको भी है, नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड। तो दो हमारे मेजर यहाँ पे पब्लिक एल्युमिनियम पब्लिक सेक्टर में Aluminium Industry हैं और यहाँ पे दो यहाँ पे प्राइवेट वेदांता के द्वारा और आदित्य बिरला द्वारा ओन किया गया है। तो हमारे मेजर इंडस्ट्रीज हैं Aluminium Industry. अब का बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कि कौन कौन सी कंट्रीज हैं जो एल्युमिनियम को प्रोड्यूस करते हैं बहुत ही ज़्यादा मात्रा में, यानी कि यहाँ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में यहाँ पे लिस्ट दी गई है। तो पूरे वर्ल्ड में आप बात करोगे तो सिक्सटी थाउजेंड मिलियन टन के आसपास यहाँ प्रोडक्शन होती है एल्युमिनियम की। उसमें से अकेला चाइना क्या करता है, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पूरे वर्ल्ड का जो फिफ्टी परसेंट ज़्यादा एल्युमिनियम को प्रोड्यूस अकेले चाइना करता है, ठीक है। तो चाइना यहाँ पे मेजर प्रोड्यूसर है एल्युमिनियम का। दूसरा में दोस्तों यहाँ पे इंडिया आता है, फिर रसिया आता है। ये दो हज़ार अठारह की डेटा है, ठीक है। दो हज़ार अठारह से पहले जो डेटा थी वहाँ पे चाइना फर्स्ट था, रसिया सेकंड था और इंडिया थर्ड था। लेकिन अभी लेटेस्ट डेटा में इंडिया सेकंड आ गया है, रसिया थर्ड आ गया और कनाडा हमारे फोर्थ में है। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में एल्युमिनियम जो प्रोडक्शन जो कंट्री है, चाइना फर्स्ट, इंडिया, रसिया और कनाडा, इसको आप ध्यान रखिएगा। इंडिया हमारा second largest aluminium producer country है पूरे वर्ल्ड में। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। यहाँ पे हम लोग क्या क्या डिस्कस किए एक बार फिर से रिव्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखें कौन को Aluminium Industry की कैरेक्टरिस्टिक को देखें, फिर लोकेशन फैक्टर देखें, कहाँ पे Aluminium Industry को इंस्टॉल किया जाता है, कौन कौन से लोकेशन फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं। फिर प्रोसेस देखें कैसे हम बॉक्साइट से एल्युमिनियम हम प्राप्त करते हैं, एल्युमिनियम की प्रॉपर्टीज देखें, एल्युमिनियम कहाँ कहाँ पे यूसेज होता है उसको भी देखें, मेजर एल्युमिनियम जो इंडस्ट्रीज हैं प्राइवेट की, प्राइवेट और पब्लिक ओन दोनों को हम लोग डिस्कस किए। फिर यहाँ पे मेजर जो एल्युमिनियम प्रोड्यूसर कंट्रीज हैं उसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस किए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope जो आज हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे और आपको वीडियो भी अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.